हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की WORKSHEET। आज की WORKSHEET है आपकी WORKSHEET नंबर 101, हिंदी की है ये, क्लास थर्ड के लिए रिमझिम से ली गई है आपकी बुक है ना, हिंदी की रिमझिम उससे ली गई है। 5 नवंबर आज की डेट है और पार्ट है मन करता है। यहाँ पे आपको अपना नेम फिल करना है और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नेम और यहाँ पे आपको सेक्शन लिखना है, ए बी सी जो भी आपका सेक्शन हो। ठीक है बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं। सस्वर वाचन व पर्यायवाची शब्द। ठीक है, सस्वर वाचन व पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द होते हैं जिनका अर्थ सेम होता है और सस्वर का मतलब भी यही होता है। स का मतलब साथ होता है और स्वर का मतलब आवाज़, मतलब जिन स्वर, ठीक है, मतलब जो एक जैसे स्वर के हों, एक जैसे अर्थ के हों। ठीक है बच्चों, तो चलिए देखते हैं। नमस्कार बच्चों, आशा है मन करता है कविता हाव भाव के साथ पढ़कर आप आपको आनंद आया होगा। तो बताइए, देखते हैं कि कविता आपको कितनी याद हुई। ठीक है, ये देखिए आपको कविता की पंक्ति लिखनी है। ठीक है, मन करता है सूरज बनकर डैश लगाऊँ, मन करता है पापा बनकर डैश बढ़ाऊं, मन करता है चरखी लेकर डैश उड़ाऊं। ठीक है, तो ये जो है आपको फिल करना है। तो मैं आपको अभी एक बार पूरी पोयम पढ़ा देती हूँ, ठीक है, फिर आप अच्छे से समझ जाएंगे इस पोयम को। चलिए पोयम पढ़ते हैं एक तरफ, एक बार पोयम की तरफ चलते हैं हम। ये देखिए बच्चों, ये आपकी पोयम है मन करता है। ठीक है, चलिए पढ़ते हैं। मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं, मन करता है चंदा बनकर सब तारों पर अकड़ दिखाऊं। ठीक है, उसके बाद देखिए क्या लिखा है। मन करता है बाबा बनकर घर में सब पर धौंस जमाऊं, मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं, मन करता है तितली बनकर दूर दूर उड़ता जाऊं, मन करता है कोयल बनकर मीठे मीठे बोल सुनाऊं, मन करता है चिड़िया बनकर चीची चूचू शोर मचाऊं, मन करता है चरखी चरखी लेकर पीली लाल पतंग उड़ाऊं। ठीक है बच्चों, ये आपकी कविता है, ये लिखी है सुरेंद्र विक्रम राइटर हैं इसके। ठीक है, चलिए अब हम WORKSHEET की तरफ चलते हैं और देखते हैं WORKSHEET में आगे क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे। देखिए बच्चों, तो हम अपनी WORKSHEET पे आ चुके हैं। तो अब इसमें क्या लिखेंगे, मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊं। यहाँ पे क्या लिखोगे आप, आसमान में दौड़ लगाऊं। ठीक है, दौड़ आप लिख लोगे ये अड़ा और लगाऊं तो यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर नेक्स्ट लिखा है मन करता है पापा बनकर मैं भी अपनी मूछ बढ़ाऊं, मैं भी अपनी मूछ, मूछ आप ऐसे लिखेंगे, ठीक है, मूछ आप बढ़ाऊं। मन करता है चरखी लेकर मन करता है चक्री लेकर मैं लाल पीली पतंग उड़ाऊँ। क्या लिखा था वहाँ पे? लाल पीली पतंग उड़ाऊं। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। बच्चों, अब अपने मन की बात बताइए और कविता को पूरा कीजिए। देखिए, आपके मन की बात की कविता लिखी गई है यहाँ पर, उसको पूरा करना है। मन करता है बस्तर लेकर मैं फिर से अपने स्कूल जाऊँ। ठीक है, यहाँ पे स्कूल लिख सकते हैं आप, या फिर स्कूल की जगह क्या लिख सकते हैं, घर भी लिख सकते हैं। ठीक है, मन करता है कक्षा में जाकर फिर से धमा धम मचाऊं, धमा धम, आप क्या लिखोगे, धमाधम मचाऊं। मन करता है मित्रों के संग आधी छुट्टी में लंच खाऊं। ठीक है, क्या लिख सकते हैं आप, लंच लिख सकते हैं या फिर खाना लिख सकते हैं। ठीक है, लंच या फिर खाना। ठीक है बच्चों, तो आगे देखिए, मन करता है मैडम सर बनकर घर पर मैं सबको पढ़ाऊं। ठीक है, इसमें क्या लिखोगे आप, सबको पढ़ाऊं। ठीक है, ये को तो लिखा हुआ है, तो सिर्फ आप क्या लिखेंगे, सब, आपको बस सब लिखना है और को पढ़ाऊं यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या लिखा है इसमें। इस कविता में कई ऐसे शब्द हैं जिन्हें अनेक नामों द्वारा जाना जाता है, जैसे कि सूरज को सूर्य और रवि, और चंद्रमा को चंदा को चाँद या चंद्रमा के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है बच्चों, किसी शब्द का समान अर्थ बताने वाले शब्द समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। ठीक है, जो शब्द किसी शब्द का समान अर्थ बताते हैं, मतलब जैसे कि सूरज और सूर्य है, तो ये दोनों का मतलब क्या होता है, एक ही होता है ना, सूरज। ठीक है, तो ये क्या है, एक ही को बता रहे हैं, एक ही का नाम बता रहे हैं, किसका नाम बता रहे हैं, सूरज का। तो ऐसे शब्द को हम क्या कहते हैं, समानार्थी या फिर पर्यायवाची शब्द। तो चलिए देखते हैं थर्ड क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है। थर्ड क्वेश्चन में दिया है, दिए गए शब्दों के लिए पर्यायवाची समानार्थ वाले शब्द लिखिए। तो मेघ का आप क्या लिखेंगे, बादल। ठीक है, किताब का क्या लिखेंगे आप, पुस्तक। पुष्प का क्या लिखेंगे, फूल। वृक्ष का क्या लिखेंगे, पेड़। ठीक है, स्त्री में क्या लिखोगे, लिखेंगे आप, औरत। ठीक है, और पुरुष में आप आदमी। ठीक है बच्चों, तो ये है, ये थी आपकी आज की WORKSHEET। अब देखते हैं अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। बच्चों को घर के सभी सदस्यों के नामों का के अर्थ पता करने में मदद करें। ठीक है, बच्चों को आपके घर में जितने भी सदस्य हैं उनके नाम पूछने हैं और उनका मतलब भी आपको अपने उन घर के सदस्यों से जिनका भी नाम है उनसे पूछना है। तो आपको अपने घर के सारे सदस्यों के नाम पता होने चाहिए और उनका मतलब भी पता होना चाहिए। और साथ में आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको अपने नाम का मतलब पता है या नहीं, और आपका, आप अपना नाम भी कमेंट कीजिएगा। ठीक है बच्चों, चलिए ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट WORKSHEET WORKSHEET के साथ। अगर वीडियो पसंद आई तो जल्दी से जाके वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एंड अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।